भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के Bihar दौरे के बाद भाजपा ने अपने सदस्यता अभियान को लेकर पूरी तैयारी शुरू कर दी है। हालांकि पहले से भी BJP Bihar ने सदस्यता अभियान के लिए अपने पंचायत स्तर तक के कार्यकर्ताओं को दुरुस्त कर दिया था, पर जो तेजी होनी चाहिए वो नहीं हो पाई। आज पटना में पार्टी के पंचायत स्तर से लेकर जिला स्तर और राज्य स्तर तक के तमाम मोर्चा और संगठन के विभिन्न स्तरों के पदाधिकारियों की बैठक बुलाई गई, जिसकी अध्यक्षता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर दिलीप जायसवाल ने की। इस अवसर पर पार्टी के तमाम बड़े नेता मौजूद रहे। इस बैठक में मूल रूप से कार्यकर्ताओं को पूरी तरह से सदस्यता अभियान को तेज करने, संगठन में विभिन्न स्तरों पर जो तालमेल की कमी है उसे दूर करने पर बल दिया गया। सूत्र बता रहे हैं कि BJP मिशन 2025 को लेकर कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती है। भाजपा Bihar के 243 सीटों पर पूरी मजबूती के साथ एनडीए के उम्मीदवारों को खड़ा करना चाहती है तथा उनकी जीत सुनिश्चित करना चाहती है। भाजपा लोकसभा चुनाव 2024 के अपने अनुभवों को देखते हुए इस बार 2025 में उन तमाम कील कांटों को भी दुरुस्त करना चाहती है जो 2024 में नहीं कर पाई थी। संगठन में विभिन्न स्तरों पर कार्यकर्ताओं को कई सारे टिप्स भी बैठक में दिए गए तथा उन्हें सदस्यता अभियान में अब तक की प्रगति से भी अवगत कराया गया। आपको बता दें कि Bihar में भाजपा ने रिकॉर्ड सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा है, जो अभी काफी धीमी गति से आगे बढ़ रहा है। Bihar के 243 विधानसभा क्षेत्रों तथा 40 लोकसभा क्षेत्रों के लिए सदस्यता अभियान प्रभारी बनाए गए हैं, पर जो प्रगति पटना में नजर आ रही है वैसी प्रगति अन्य जिलों, लोकसभा क्षेत्रों तथा विधानसभा क्षेत्रों में नजर नहीं आ रही है। अभी प्राथमिक सदस्य बनाए जा रहे हैं, जिसके लिए पार्टी ने एक रेफरल कोड लिंक और टोल फ्री नंबर जारी किया है। जिस व्यक्ति के माध्यम से जितने ज़्यादा सदस्य बन रहे हैं वे उसके कोड से जुड़ते जा रहे हैं। पार्टी के आईटी सेल ने जिन लोगों के द्वारा सबसे ज़्यादा सदस्य बनाए गए हैं उनकी तस्वीर सोशल मीडिया पर भी पोस्ट की है, पर अभी तक पार्टी का कोई भी बड़ा नेता कोई बड़ी उपलब्धि हासिल नहीं कर पाया है। जो भी सदस्य बने हैं वो संगठन स्तर पर छोटे कार्यकर्ताओं ने ही रिकॉर्ड संख्या में बनाए हैं। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने Bihar में सदस्यता अभियान में धीमी रफ्तार पर चिंता जाहिर की थी तथा पार्टी के वरीय नेताओं की क्लास लगाई थी। उसी को दुरुस्त करने के लिए आज पटना में पार्टी ने पंचायत स्तर से लेकर जिला और मुख्यालय स्तर तक के अपने संगठन के तमाम प्रमुख संगठनकर्ताओं की बैठक पटना के BJP कार्यालय में बुलाई थी।